तो आज का जो हम लोग फर्स्ट टॉपिक का स्टार्ट करेंगे वो हो जाएगा आपका बेसिक रूप से अगर देखिएगा तो एसिड बेस एंड सॉल्ट, ये चैप्टर का ही नाम है, ठीक है, ये चैप्टर का ही नाम है एसिड बेस एंड सॉल्ट। सबसे पहले चैप्टर के नाम के अकॉर्डिंग ही हम पता करेंगे कि एसिड क्या होता है, बेस क्या होता है, सॉल्ट क्या होता है। और हम class 10 की बात कर रहे हैं अभी, तो बात यह है कि हम लोग ऑलरेडी पहले भी हम लोग 8 क्लास में भी एसिड बेस के बारे में पहले भी पढ़ चुके हैं, सॉल्ट के बारे में पहले भी पढ़ चुके हैं, तो उतना ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे कि होता क्या चीज़ है, सिर्फ समझेंगे कि इसका वर्किंग किस टाइप का होने वाला है। जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं एसिड, ठीक है, एसिड किसको बोलेंगे, ठीक है, एसिड होता क्या चीज़ है इसके बारे में। वैसा लिक्विड जो भी आप देख रहे हैं, एसिड हो चाहे बेस हो, वो लिक्विड फॉर्म में होगा। वैसा लिक्विड जो आपका H प्लस आयन रिलीज करे, ठीक है, वैसा सॉल्यूशन जो अपने आप से H प्लस डोनेट कर दे किसी को, तो वो हो जाएगा आपका एसिड, ठीक है। An acid is a substance that donates H plus ion, ठीक है, H प्लस आयंस, जो H प्लस आयंस दे किसी को उसको बोल देंगे एसिड। अब आता है कि बेस क्या होता है, ठीक है, बेस क्या होता है। अब यहां पर देखिएगा, and base is a substance that donates OH minus ion, ठीक है। अब यहां पे आयंस के बारे में ऑलरेडी हम पिछला वीडियो में भी क्लियर कर चुके हैं। जैसे मान लीजिए दो का आपका एक कंपाउंड है, एक सॉल्यूशन है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम जब वो आपका उस कंपाउंड से अलग होगा तो वहां पे सोडियम पे प्लस होगा, OH पे माइनस होगा, ठीक है। जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, हाँ सोडियम हाइड्रोक्साइड, जब ये ब्रेक डाउन होगा आपका ये सॉल्यूशन, ये जो आपका कंपाउंड ब्रेकडाउन होगा, तो यहां पर से सोडियम पे प्लस होगा, क्योंकि सोडियम इज अ मेटल, और मेटल होने के कारण क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। तो एक इलेक्ट्रॉन अपना किसको दे दिया, OH को दे दिया। और यहां पे देखिएगा O पे होता है माइनस टू और H पे होता है प्लस वन, तो ओवरऑल इस पे कितना बच गया, माइनस टू प्लस वन करेंगे तो कितना होगा, माइनस वन। यहां पे माइनस वन अभी भी है, मतलब ये किसी के साथ रिएक्शन करने को तैयार है, ये भी तैयार है रिएक्शन करने के लिए। लेकिन जिस भी एटम या जिस भी कंपाउंड, ठीक है, एटम हो चाहे कंपाउंड हो चाहे वो मॉलिक्यूल्स हो, उसके ऊपर अगर प्लस या माइनस का साइन आता है, that is known as ions. इसी को क्या बोलते हैं, आयंस बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम लोग देख लिए कि एसिड जो भी वैसा लिक्विड या वैसा कंपाउंड जो H प्लस आयन किसी को रिलीज करे, that is known as acid. और बेस वो होता है वैसा सब्सटेंस जो OH माइनस डोनेट करे या H plus को एक्सेप्ट करे, ठीक है, यहां पे दोनों चीज हो सकता है, या तो H plus को एक्सेप्ट कर ले ये वाला, या तो OH माइनस को डोनेट करे, दैट इज बेस, ठीक है। अब आता है चैप्टर का ही जो नाम था सॉल्ट। सॉल्ट क्या होता है, व्हाट इज सॉल्ट, ठीक है। अब देखिए जब एसिड और बेस का रिएक्शन कराएंगे, ऑलरेडी हम पहले भी कर चुके हैं ये वीडियो, ठीक है, ये जो टॉपिक है सॉल्ट के बारे में पहले भी हो चुका है हम लोग का Chemical reaction and equation में हम बताए थे सॉल्ट क्या होता है। अब यहां पर उस रिएक्शन को हम लोग बोलते थे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, ठीक है। एसिड बेस रिएक्शन जो था उसका नाम था न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो यहां पर एसिड और बेस मिलाएंगे तो वहां पे क्या होगा, वो न्यूट्रलाइज होगा और वहां से आपको क्या मिलेगा, सॉल्ट मिलता था, ठीक है। वहां से आपको क्या मिलेगा, सॉल्ट मिलेगा, साथ में पानी रिलीज होगा, ठीक है। तो यहां पे सॉल्ट क्या होगा, the substance produced by the reaction of an acid and base, ठीक है। वैसा, वैसा सब्सटेंस जो एसिड और बेस के रिएक्शन करने पे जो आपको मिले, that is known as salt. अब सॉल्ट भी मिलने का प्रोसीजर होता है। अगर हम स्ट्रॉन्ग एसिड लिए तो हमको स्ट्रॉन्ग बेस लेना होगा, ठीक है। स्ट्रॉन्ग एसिड लेंगे तो स्ट्रॉन्ग बेस लेंगे, अगर हम वीक एसिड लेते हैं तो हमको वीक बेस लेना होगा, तब वहां से वो क्या होगा, न्यूट्रलाइज होगा, अदरवाइज वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा आपको वहां पे, ठीक है, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग है एक वीक है, तो यहां पर डोमिनेंट कौन होगा, जो स्ट्रॉन्ग होगा, ठीक है। तो यहां पर अगर हम स्ट्रॉन्ग एसिड लेंगे तो स्ट्रॉन्ग बेस भी लेना होगा, वीक एसिड लेंगे तो वीक बेस लेना होगा, तब हम लोग को जाके यहां से न्यूट्रलाइज रिएक्शन देखने को मिलता है। तो ये था आपका चैप्टर के नाम के अकॉर्डिंग यहां पे सिंपल सा डेफिनेशन, ठीक है। अब आते हैं कि एसिड और बेस में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। एसिड और बेस में डिफरेंस क्या है, what is the difference between acid and base. तो अब यहां पे देखिए फिजिकल, ये हम फिजिकली बोल सकते हैं, ये केमिकली नहीं है। जैसे कि सॉवर इन टेस्ट, ठीक है, एसिड का सॉवर इन टेस्ट मतलब ये खट्टा होता है, ठीक है। बेस बिटर इन टेस्ट, ये कड़वा होता है, ठीक है। एक खट्टा और कड़वा दोनों अलग वर्ड होता है, ठीक है। तो ये आपका टेस्ट में कैसा है, खट्टा, और ये कैसा है, कड़वा। अब आता है कि इसका चेकअप चेक कैसे कर सकते हैं। तो एक हम लोग के पास पेपर होता है, litmus पेपर, एक्चुअली वो ऑरेंज कलर का होता है, ठीक है, सॉरी पर्पल कलर का होता है। जब वो नेचुरली ये प्रोसीजर से बनता है तो पर्पल कलर का होता है, ठीक है। लेकिन यहां पर देखा गया change the blue litmus to red, अगर हम ब्लू लिटमस लेते हैं तो वो क्या में कन्वर्ट कर देगा, रेड में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। अगर हम बेस की बात करें तो यहां पर change the red litmus to blue, ये क्या करेगा, जो आपका रेड litmus है उसको ब्लू में कन्वर्ट करेगा। अब आता है बात यहां पर कि एसिड में अगर हम रेड litmus डालेंगे तो क्या होगा, नो चेंज, क्योंकि वो ब्लू को तो रेड में कन्वर्ट कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये रेड को ब्लू में कन्वर्ट करेगा। तो यहां पर एसिड क्या करेगा, ब्लू litmus को रेड में करेगा और आपका बेस जो है वो रेड litmus को ब्लू में करेगा, और ये ब्लू को रेड नहीं कर सकता और ये रेड को ब्लू नहीं कर सकता, ठीक है। अब इसके बाद आता है कुछ एग्जाम्पल, हम एसिड का पहचान कैसे करेंगे। अगर किसी भी सॉल्यूशन का या किसी भी कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फार्मूला आपको लिखा हुआ है, गिवन है, तो वहां से अगर H प्लस आयन निकल रहा है, समझ लीजिएगा वो आपका एसिड है। जैसे एग्जांपल HCl ब्रेकडाउन होगा H प्लस, यहां पर ब्रेकडाउन होगा तो दो H प्लस होगा आपको यहाँ पे। यहाँ पे देखिएगा HNO3 nitric acid, और ये देखिएगा ये ब्रेकडाउन अगर कीजिएगा तो ये आपका क्या हो जाएगा, H प्लस मिलेगा। यहाँ पर देखिए ethanoic acid C H three C double O H O double H जो है, सी डबल ओ एच जो है, ये आपका क्या है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप का है, तो ये इथेनोइक एसिड, और भी बहुत सारा हो सकता है, ठीक है। तो इसमें भी H प्लस निकलने का पॉसिबिलिटी है। देखिए OH के पास से H को रिलीज करेगा, ठीक है, H प्लस होगा, OH यहाँ पे सॉरी O जो है माइनस होगा। अब यहाँ पे देखिए सोडियम और दोनों ब्रेक डाउन होगा तो OH माइनस होगा, दैट इज डोनेट कर रहा है, छोड़ रहा है। फिर OH यहां से रिलीज होगा, potassium hydroxide, calcium hydroxide etcetera. तो यहां पर से हम देख लिए कि एसिड और बेस में बेसिक डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। अब हम लोग अपना अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, कुछ आपका नेचुरली अकरेंस एसिड, मतलब कुछ ऐसा एसिड है जो आप लोग को खाने पीने के सामान में मिलता है, तो उसके बारे में स्टार्ट करते हैं। तो आज हम लोग का जो सेकंड टॉपिक स्टार्ट करेंगे वो हो जाएगा सम नेचुरली अकरिंग एसिड, मतलब कुछ ऐसा एसिड है जो हम लोग को क्या होता है, नेचर के थ्रू मिलता है, मतलब प्रकृति के थ्रू मिलने वाला जो आपका एसिड है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। जैसे कुछ खाने पीने का चीज में जो हम लोग किसी कभी कभी क्या करते हैं, किसी चीज के लिए प्रोटेक्शन के लिए यूज करते हैं। जैसे कि हम लोग अचार बनाते हैं तो वहां पर हम लोग केमिकल यूज करते हैं ताकि अचार क्या हो, खराब ना हो, अच्छे समय तक चले, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं। तो कुछ ऐसा एसिड्स है जो हम लोग को नेचर के थ्रू मिलता है और वो हम लोग के लिए भी बेनिफिशियल है, ठीक है। सबसे पहले है विनेगर। विनेगर जो है उसमें अगर देखिएगा तो कौन सा एसिड होता है, ठीक है। विनेगर पूरे पूरे एसिड नहीं होता है, लगभग फाइव टू टेन परसेंट एसिड होता है, बाकी उसमें आपका वाटर मिला होता है, ठीक है। नहीं तो फिर ये स्ट्रॉन्ग एसिड हो जाएगा, ठीक है। हम लोग उतना स्ट्रॉन्ग एसिड हम लोग उस कंज्यूम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग फाइव से टेन परसेंट ही होता है, बाकी आपका नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट वाटर होता है, ठीक है। तो वो वहां पे जो एसिड प्रेजेंट होता है फाइव से टेन परसेंट वो होता है एसेटिक एसिड, ठीक है, एसेटिक एसिड। अब इसका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है C S three C double O H, ठीक है, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला हो गया। और हम लोग जैसे ऑरेंज खाते हैं, ठीक है, तो ऑरेंज जो है वहां पे देखिएगा साइट्रिक एसिड होता है। ऑरेंज में क्या होता है? साइट्रिक एसिड। उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है? C six H eight O seven, ये है साइट्रिक एसिड का। अब आता है देखिए ऑरेंज और लेमन दोनों में सेम है, ऑरेंज और लेमन में सेम है, इसमें भी साइट्रिक एसिड है, सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला। यहां पर देखिएगा टोमेटो का है, ठीक है, टोमेटो में अगर देखिएगा टमाटर जो हम लोग खाते हैं वहां पे होता है ऑक्सैलिक एसिड, ठीक है, ऑक्सैलिक एसिड, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C two H two O four. अब आता है हम लोग यहाँ मिल्क बोले, यहाँ पे सावर मिल्क, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते नहीं है मट्ठा, ठीक है, या दूध भी बोलिए कोई दिक्कत नहीं है, दूध में भी आपका लैक्टिक लैक्टिक एसिड पाया जाता है, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला हो जाता है C three H six O three. तो ये था आपका कुछ नेचुरली अकरेंस, और भी बहुत सारा है तो उसका आप देख सकते हैं, ठीक है। अब आता है इसके बाद जो है कि एसिड और बेस को पहचानने के लिए कुछ ना कुछ तो इंडिकेटर का यूज किया गया होगा, तो उसका मतलब क्या होता है, ठीक है, acid base इंडिकेटर। मेरे पास बहुत सारा, हम लोग के पास बहुत सारा ऐसा इंडिकेटर है जो एसिड और बेस का पहचान कर सके, बताए कि हाँ ये एसिड है और ये बेस है। तो उसमें बेसिकली किसी किसी में देखिएगा कोई इंडिकेटर ऐसा होगा जो कलर चेंज करेगा, ठीक है, मान लीजिए कि वो ब्लू था रेड हो गया, या ऑरेंज है तो पिंक हो गया, तो इस टाइप का होने वाला है, मतलब कलर चेंज होगा। तो हमको कलर का पता करना होगा कि एसिड में कौन सा कलर चेंज होता है और बेस होगा तो कौन सा कलर में कन्वर्ट होगा, ठीक है। तो यहां पर आपका इसका मतलब है indicates the presence of acid और बेस इन द सॉल्यूशन. तो वैसा इंडिकेटर जो एसिड बेस इंडिकेटर होगा वो आपका ये बताएगा कि ये एसिड है कि बेस है। तो हम बता रहे थे अभी कि आपका बहुत तरह से डिवाइड हुआ हुआ है, या तो कलर चेंज हो जाए या तो फिर उसका देखिएगा स्मेल में चेंज होना। तो ये सब आपका वैसा इंडिकेटर है जो कलर चेंज होगा तो वो कलर आपको पता होना बहुत जरूरी है। किसी का स्मेल चेंज होगा तो वो भी पता होना जरूरी है। <clears throat> चलिए अब इसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं litmus सॉल्यूशन, ठीक है, कि litmus सॉल्यूशन होता क्या चीज है। तो आज का जो हम लोग का अगला जो टॉपिक होने वाला है उसके बारे में देख लेते हैं। litmus सॉल्यूशन होगा, Olfactory इंडिकेटर होगा, फिर उसके बाद एसिड बेस इंडिकेटर का पहचान कैसे होगा, ठीक है। तो litmus पेपर क्या करता है, litmus पेपर हम लोग को कहां से मिलता है, तो it is a natural indicator. ये क्या है, प्रकृति के थ्रू मिलने वाला इंडिकेटर है ये, ठीक है। ये जो इंडिकेटर है litmus वाला, ये एक प्लांट से मिलता है, ठीक है। प्लांट जो है वो ऐसा प्लांट कह सकते हैं लत्तड़ वाला प्लांट, कि पहाड़ी इलाका में किसी भी पेड़ पे लत्ता जैसा फैल जाना, और इसमें कोई तरह का फूल नहीं होता है, इसमें कोई तरह का जैसे होता नहीं फ्लावर होना, फ्लावर नहीं होता, इसका पत्ता ही सिर्फ होता है, ठीक है। तो it is a natural indicator और इसका जो कलर देखिएगा पर्पल कलर का होता है। It is purple dye extracted from lichens, ठीक है। आप ये देखिएगा कहाँ से निकलता है, जो पेड़ का नाम है वो लाइकेंस है, वो पौधा एक्चुअली है, वो किसी भी पेड़ पर लत्तल के जैसा फैल जाएगा और इसमें कोई तरह का फूल आपको देखने को नहीं मिलता है। तो ये जो इंडिकेटर है ये आपका पर्पल कलर का होता है, नेचुरली होता है, और ये लाइकेंस प्लांट से आपको देखने को मिलता है। Other examples are red cabbage, ठीक है, इसका और भी एग्जाम्पल है आपका इंडिकेटर का, तो वो हो जाएगा red cabbage, colour petals, petunia and turmeric. ये सब जो है आपको नेचुरली मिलने वाला है। यहाँ पे वैसा इंडिकेटर जो आपको नेचर के थ्रू मिले, दैट इज नेचुरल इंडिकेटर, ठीक है। तो ये हो गया आपका नेचुरल इंडिकेटर। यहाँ पे आपका रेड कैबेज भी है, कलर पेटल्स है, प्लेचुनिया है एंड टर्मेरिक। ये सब जो है आपका नेचर के थ्रू मिलने वाला वैसा इंडिकेटर जो आपका ये बता सके कि कौन सा सॉल्यूशन आपका एसिडिक है और कौन सा सॉल्यूशन आपका बेसिक है। तो इसका बेसिकली होता क्या चीज है, कलर चेंज होगा, ठीक है। क्या होगा, कलर चेंज होगा। इसमें litmus सॉल्यूशन जो अभी हम देख रहे हैं उसमें कलर चेंज होगा। अब उसके बाद आता है Olfactory इंडिकेटर। ये कैसा, ये ऐसा इंडिकेटर होगा जो क्या करता है, कल, कलर को चेंज नहीं कर कर अपने खुशबू को ही चेंज कर लेगा, अपने ओडोर को ही चेंज कर लेगा। So odour change in acidic और बेसिक मीडिया। जब भी ये आपका एसिडिक और बेसिक मीडिया में जाएगा तो ये क्या करेगा, अपना महक को ही चेंज कर लेगा, ठीक है, अपने ओडोर को चेंज करेगा, तो उसको हम लोग बोलते हैं Olfactory इंडिकेटर, ठीक है। एग्जाम्पल देख लीजिए, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा आपका ओनियन और क्लोव। तो ये आपका वैसा इंडिकेटर है जो बेस और एसिड में के कांटेक्ट में आएगा तो अपने खुशबू को ही चेंज करेगा, दैट इज Olfactory इंडिकेटर। अब आता है कि ये सब इंडिकेटर जो हम लोग देखे थे कलर वेस्ट, तो उसके बारे में कुछ यहाँ पर है कि वो कैसे कैसे कलर चेंज करेगा। देखिए पहला ब्लू litmus सॉल्यूशन अगर लेंगे, ब्लू litmus, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है name of indicator, colour change with acid, colour change with base, ठीक है। अगर हम ब्लू litmus लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, अगर एसिड में डालेंगे तो वो रेड में कन्वर्ट होगा। ब्लू litmus लिए, एसिड में डालें तो आपका रेड हो गया, और वही ब्लू litmus अगर बेस में डालते हैं तो नो चेंज, क्योंकि आपका यहां पर देखिएगा ये जो आपका होता है बेस जो होगा वो रेड को ब्लू करता है, ब्लू को रेड नहीं करेगा। अब आता है सेकंड इंडिकेटर, रेड litmus जो सॉल्यूशन है उसको अगर हम डाल देते हैं एसिड में तो ये कलर चेंज नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी रेड है। वो ब्लू को रेड करता है एसिड, लेकिन ये रेड को ब्लू नहीं करेगा। लेकिन यही रेड litmus हम डालेंगे बेस में तो ये क्या कर देगा, उसको ब्लू कर देगा, ठीक है। अब आता है टर्मेरिक, इसका अगर नेचुरली कलर देखिएगा तो पीला टाइप का होता है, ठीक है, येलो कलर का होता है, ठीक है। तो यहां पर देख लीजिए, जब हम लोग टर्मरिक को डाल देते हैं एसिड में, जिसको हम लोग हल्दी बोलते हैं, हल्दी को अगर एसिड में डालेंगे तो नो चेंज, वहां पर उसका कलर चेंज नहीं होगा। लेकिन टर्मरिक को बेस में डालते हैं तो वो लाल कलर का हो जाता है, ठीक है। हल्दी को डाल देंगे बेस में तो वो रेड हो जाएगा। उसके बाद आता है मिथाइल ऑरेंज, ठीक है। मिथाइल ऑरेंज को अगर हम एसिड में पोर करते हैं, डालते हैं तो वो रेड हो जाएगा, ठीक है। मिथाइल ऑरेंज जो है एसिड में जाएगा तो रेड होगा और बेस में जाएगा तो येलो में बदल जाएगा। तो ये था आपका आ, इस कुछ इंडिकेटर का पहचान करने का तरीका। अगर हमको कलर का ही नहीं पता है, हम कलर ही नहीं पता है, तो हम कैसे बताएंगे कौन सा एसिड है कौन सा बेस है। तो ये आपको तो एटलीस्ट याद करना ही होगा कि वैसे अगर मान लीजिए टर्मरिक लिए उसका कलर क्या चेंज होता है, चेंज अगर हो रहा है, रेड हो रहा है, दैट मीन्स वो बेसिक नेचर का होगा आपका सॉल्यूशन। तो ये आपको कलर याद करना बहुत जरूरी है। तो आज के टॉपिक को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। और अभी जो चल रहा है ना ये बेसिक है, चैप्टर स्टार्ट सही तरीके से नहीं हुआ है, तो ये आपका बेसिक पार्ट चल रहा है। और जब चैप्टर स्टार्ट होगा तो वहां पर देखिएगा रिएक्शन, ठीक है, metal, non metal, metal with acid, metal with base, तो ये सब आपका चलने वाला है। तो ये बेसिक पार्ट चल रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के बीच में शेयर कीजिए। और जो चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और उसके बगल में देखिएगा तो बेल आइकन है, वहां पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि जो मैं वीडियो अपलोड करूं वो आपके पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुंच जाए। Thank you for watching.